अवचेतन मन के कार्यों को जाने।
ऐसी कहानी सुने अब हिंदी में तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन तो दबाना ना भूले।
एक हलन चलन संवेदना। यह दोनों कार्यों हमारा चेतन और अवचेतन मन करता है। जब हम जागृत अवस्था में होते हैं तब हमारे शरीर का चलन चलन और संवेदना पर का काबू चेतन मन के पास होता है, और जब हम सो जाते हैं अब यह काम हमारा अवचेतन मन करता है। दो त्वरित प्रतिक्रिया रिफ्लेक्सेस। अवचेतन मन की यह शक्ति हमें आपातकालीन स्थितियों से हमें बचाती है, जैसे अग्नि पर पैर पड़ते ही अचानक हटा लेते हैं, सांप को देखकर उल्टे ही भाग खड़े होते हैं, सीढ़ी से गिरते गिरते संभल जाते हैं। तीन दूरसंवेदना टेलीपैथी। ईश्वर ने हमारे मन मस्तिष्क में एक ट्रांसमीटर और एक रिसीवर फिट कर रखा है जो इतना शक्तिशाली है कि पूरे ब्रह्मांड में इतनी शक्तिशाली मशीन किसी इंसान ने नहीं बनाई है, लेकिन हम इस मशीन को चलाना नहीं जानते, इसलिए इसकी शक्तियों से अनजान हैं। इस पद्धति का उपयोग करके हम दूसरे लोगों के मन की बात जान सकते हैं। इस पद्धति को सीखने की पूरी प्रोसेस आगे के चरण में अलग से दी गई है। चार याद शक्ति। यादशक्ति के तीन स्टेप होते हैं। I register, E storage, E recalling. Register और रिकॉलिंग चेतन मन की विषय वस्तु है, जबकि स्टोरेज अवचेतन मन से जुड़ा होता है। यदि स्टोरेज सही से हुआ है तो रिकॉलिंग आसान हो जाती है। आगे के चरण पर हम यादशक्ति के बारे में विस्तार से बात करेंगे, जो काफ़ी मददगार रहेगा। पाँच अंतरात्मा की आवाज़। जब भी हम कोई गलत कार्य करते हैं तो अंदर से आवाज़ आती है, ये गलत है। भगवान ने इंसान को गलत कार्य से रोकने के लिए उसके भीतर यह रडार सेट कर रखा है जो अवचेतन मन के नियंत्रण में है। छह त्रिकाल ज्ञान। हमारे अवचेतन मन से बहुत भविष्य, वर्तमान कुछ भी नहीं छुपा है। यह त्रिकालदर्शी है। यह भविष्य की घटनाओं को भांप लेता है और कभी कभार हमें चेताता भी है। संजय ने महाभारत की भविष्यवाणी इसी आधार पर की, इसी के आधार पर नॉस्ट्राडामस इतना प्रसिद्ध हुआ। Seven E Q emotional quotient, भावना का गुणांक। उच्च आईक्यू ही सफलता का मानक नहीं है, बल्कि ईक्यू व्यक्ति को सफल बनाता है। उच्च शिक्षित व्यक्ति कभी कभार कम ईक्यू के कारण संस्था को बड़ी हानि पहुंचाता है। अभिनेत्री दिव्या भारती, हिटलर, गुरुदत्त सब बहुत उच्च आईक्यू के थे, पर इनमें ईक्यू उच्च नहीं था। इन सबने आत्महत्या की थी। ईक्यू बढ़ाने के लिए सकारात्मक भावनाओं को बढ़ाना होगा। भावनाएं दो प्रकार की होती है, एक सकारात्मक भावना और दूसरी नकारात्मक भावना। प्रेम, दया, क्षमा, कृतज्ञता, प्रफुल्लता, फेथ, टॉलरेंस, करुणा, ये सब सकारात्मक भावनाएं हैं। डर, क्रोध, घृणा, ईर्ष्या, सेडिज्म, चिंता, निर्दयता आदि नकारात्मक भावनाएं हैं। उद्धरण चिन्ह। आठ आयोजन करना। ज्यादातर प्लानिंग हम चेतन मन से करते हैं। इसको ह्यूमन प्लानिंग कहते हैं, जिसमें हम अक्सर फेल हो जाते हैं। तब हम कहते हैं, man proposes but God disproposes. भगवान का तो कुछ बिगाड़ नहीं सकते, बिगाड़ सकते हैं तो सिर्फ अपना ही। किंतु जब हम अर्धजागृत मन से प्लानिंग करते हैं तो यह डिवाइन प्लानिंग होती है जो हर हाल में पूरा होती ही है।
अक्सर मेरे लक्ष्य अर्धजागृत मन द्वारा प्लान्ड होते हैं। नौ, अवसर खड़े करना। हमारा अवचेतन मन हमारे लिए अवसर क्रिएट करता है। टेन, विजडम। सही समय पर सही निर्णय लेना ही अवचेतन मन की विशेषता है। जब भी आप किसी गफलत में पड़ने वाले हो, निर्णय आप अवचेतन मन पर छोड़ दें, यह आपके विश्वासों के अनुरूप सबसे उत्तम रिजल्ट लाएगा। Eleven, mental clock. दोस्तों, हमारे अवचेतन मन के पास एक नैसर्गिक घड़ी है जो हमें एक सही समय पर उठा देती है। मैं कभी अलार्म घड़ी सेट नहीं करता, बल्कि अपने मन को कमांड दे देता हूँ कि मुझे अमुक समय पर उठाना है, मन बिना देरी किए उठा देता है। Twelve, mental calendar. मित्रों, आपको जीवन में जो भी पाना है उसकी एक निर्धारित समय सीमा का उल्लेख जरूर कीजिए, तभी अवचेतन मन उस पर सही से कार्य कर पाएगा। आपको कोई गोल किस वर्ष प्राप्त करना है, सबका लिखित लेखा जोखा होना चाहिए। तेरह, हीलिंग पावर। मैंने एक ऐसा व्यक्ति देखा है जिसने लगातार सोच सोच कर अपने शरीर में कैंसर उत्पन्न कर लिया था और कैंसर भी इतना भयानक था कि टाटा हॉस्पिटल मुंबई के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। बाद में उसको लुइस हे की you can heal your life book मिली, पढ़कर वह पूरे प्रोसेस समझ गया और अपने एहसास और भावनाओं को बदला। फिर दो महीने बाद कैंसर जड़ से खत्म ही हो गया। डॉक्टर तो हैरान ही रह गए। दुनिया की सबसे शक्तिशाली हीलिंग पावर हमारे अवचेतन मन के पास है। यह कोई बीमारी उत्पन्न भी कर सकता है तथा प्रोसेज को रिवर्स कर ठीक भी कर सकता है। चौदह, इच्छा मृत्यु। अपनी मृत्यु हम खुद चुन सकते हैं कि कहाँ मरना है, कब मरना है, किस स्थिति में मरना है। दोस्तों, ऐसे केस शायद आपने देखे होंगे जब डॉक्टर ने रोगी को मरणासन स्थिति में घर भेज दिया हो और रोगी बच गया हो। महाभारत में भीष्म पितामह अपने इस अवचेतन मन की शक्ति तो उलयो बखूबी जानते थे। पंद्रह, आध्यात्मिकता का अंक एस क्यू। मन, वचन, कर्म की एकरूपता, जो औरों को खुश करे वही आध्यात्मिकता है। मेरे हिसाब से आध्यात्मिकता क्या है? एक, to do job with honesty. दो, to repay loan in time. तीन, टू कीप ए प्रॉमिस। चार, to maintain a value in business. S Q greater than E Q greater than I Q. सोलह, चुंबकीय शक्ति अट्रैक्शन। हम सभी एक चुंबक हैं और अपने जीवन में हर उस चीज़ को खींच सकते हैं जो हमें पसंद हो, किंतु इस मैग्नेट को हमें हमेशा चार्ज करते रहना होगा। इसके लिए शबरी तकनीक अपनाना पड़ेगा। जैसे राम राम हमेशा शबरी करती गई और राम को जाना ही पड़ा, वैसे ही आपको जो चाहिए बस उसी के बारे में सोचे करें। पैसा चाहिए तो पैसा पैसा पैसा, पावर चाहिए तो पावर पावर, अंथक अविरत करते रहे। यह हर हाल में आपकी दुनिया में प्रकट होगा, यह हर हाल में होगा ही। सेवनटीन, पेन कंट्रोल। शरीर के किसी भी अंग पर के दर्द का काबू हमारे अवचेतन मन के पास है। अठारह, निजी भगवान। दोस्तों, हर धर्म में भगवान से हम क्या चाहते हैं? प्रेरणा, ऊर्जा, मार्गदर्शन। यह सब अवचेतन मन हमें देता है, इसलिए हम इसे हर एक व्यक्ति का निजी भगवान कह सकते हैं। उन्नीस, अपार सर्जन शक्ति। दोस्तों, ताजमहल, एफिल टावर, रिलायंस आदि अपार सर्जन शक्ति के उदाहरण हैं। हम सभी अवचेतन मन का इस्तेमाल कर अपनी मनपसंद सृष्टि निर्मित कर सकते हैं।
बीस सारे विश्व के ऊपर असर। जब तानसेन ने दीपक राग गया तो आग भड़क उठी, तानारेरे ने राग मल्हार गाया तो बारिश होने लगी, सीता मैया के एक कमान से धरती फट गई और सिर्फ राम नाम लिखने से पत्थर तैरने लगे। कौन सा विज्ञान यह सब की व्याख्या करता है? यह सब अवचेतन मन की शक्तियां हैं। श्री श्री रविशंकर जब बंगलौर में अंतर्राष्ट्रीय आश्रम में होते हैं तब उनकी ध्यान साधना से बादल आते हैं, बरसते हैं। आप कभी भी आश्रम में जाकर यह देख सकते हो। वहाँ के सांप, बिच्छुओं, हिंसक जानवरों तक में से हिंसा खत्म हो गई है। वहाँ हमेशा हरियाली रहती है। यह श्री श्री रविशंकर महाराज की अवचेतन मन की शक्तियों का एक छोटा नमूना मात्र है। 21 Control over every part of body. महान महर्षि योगी जिन्होंने श्री श्री रविशंकर और डॉक्टर दीपक चोपड़ा को मेडिटेशन सिखाया, जब खुद ध्यान में होते थे तो हवा में ऊपर उठ जाते थे। इसको योगिक फ्लाइंग कहते हैं। हमारा अवचेतन मन परम शक्तिशाली है। इसका हमारे शरीर के हर भाग पर काबू होता है। बाईस Creative thinking creative thinking ordinary thinking, चेतन मन से क्रिएटिव थिंकिंग, अवचेतन मन से। दोस्तों, Walt Disney, Pandit Ravishankar, Leonardo da Vinci आदि सभी ने क्रिएटिव थिंकिंग कर दुनिया को अनमोल रत्न दिया। लियोनार्डो दा विंची को वाइजेस्ट मैन ऑफ वर्ल्ड कहा जाता है। तेईस स्वास्थ्य। जब भी आपसे कोई पूछता है कैसे हो, आप क्या कहते हो? फाइन। यह कहने का तात्पर्य है आप अपने अवचेतन मन को कह रहे हैं कि सब ठीक है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। अवचेतन मन हमारे ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम पर पूरा कंट्रोल। तेईस स्वास्थ्य। जब भी आपसे कोई पूछता है कैसे हो, आप क्या कहते हो? फाइन। यह कहने का तात्पर्य है आप अपने अवचेतन मन को कह रहे हैं कि सब ठीक है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। अवचेतन मन हमारे ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम पर पूरा कंट्रोल रखता है, जो हमारे शरीर में पाचन, श्रावण, हार्मोन पैदा करना आदि के नियंत्रण के लिए जिम्मेदार होता है। जब भी हम चेतन मन के माध्यम से कोई भी निगेटिव कमांड अवचेतन मन को देते हैं तो बीमारी पैदा होती है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप अपने अवचेतन मन को स्वयं अच्छे सुझाव देते रहे। आपको दिया गया ऑटो सजेशन बोल सकते हैं, मेरा स्वास्थ्य कल जितना अच्छा था आज उससे भी और ज़्यादा अच्छा है। इस तरह ये भाग समाप्त होता है।